राधर राधर दर्सको मैं आपके एस्टो लोजर आड के मिश्रा आपका स्वागत करते हूं हमारे यूटूब चैनल ग्रहो के चाल में दर्सको आज हम बात करने वाले हैं मिथुन राशी के लिए कैसा रहने वाला है अक्टूबर का महीना उनके लव लाइफ, मैरे लाइफ, करियर, शिक्छा या फिर प्रेम प्यार को लेकर यदि आप हमारे चैनल पे नहीं नहीं हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक करिएगा यदि आपके मन में कोई शेवाल है ग्रहों से जूड़ा हुआ, जोतिस से जूड़ा हुआ या फिर अपने लव लाइफ, मैरे लाइफ, करियर से जूड़ा हुआ, तो हमारे कमेंट बॉक्स में हर स्टेक एश्ट्रो आर्के मिश्टा लगा कर आप अपना प्रस्न पूछ सकते हैं, चलिए बढ़ते हैं विश्य वस्तु की ओर, उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारे दोरा देगे जनकारी चंदर के स्ट कैसा रहेगा अक्टूबर के महीने में, दर्सको जब बात आती है स्ट की, इमनेटी सिस्टम की, तो स्ट हाउस याने की पर्थम भाब को देखा जाता है, पर्थम भाब के आपके लोड बनते हैं बुद्धुदेव, जो की चतुर्थ भाब में बैठे हुए हैं अनसी गरहन योग भी बनता है, अब आपके साथ समस्या यही होगी कि थोड़ा बहुत हेड़क, टेंसन, माइग्रेन, ऐसी समस्याओं का स्टामना आपको अक्टूबर के महीने में करना पड़ सकता है, वहीं बात करें हम पंचम भाब की, यानि की सिच्छा की, तो सिच्छ का भी होता है, अभी हम बात करेंगे शिक्छा को लेकर, पंचम भाब में जो शुक्र दे बैठे हुए हैं, 13 अक्टूबर तक रहेंगे, फिर राशी परिवर्तन करके यह छट्थे भाब में आ जाएंगे, जो कि मंगल की राशी है, ब्रिश्चिक राशी में आ जाएंगे, 13 अक्टूबर से पहले, यदि हम पढ़ाई की बात करें तो बहुत अची रहेगी, क्योंकि शुक्र अपनी ही राशी में बिरजमान है, अपनी ही घर में है, जो शुक्र अपनी राशी परिवर्तन करके छटे भाब में जाएंगे, तब आपको थोड़ा चिंता, टेंसन इत समय आपके लिए स्वर्वत्तम शिध होगा, यदि आप पहले से उसके लिए तयार है और पर इच्छा देते हैं, तो आपका रिजल्ट 100% होकर ही रहेगा, किन्तु यदि 13 अक्टूबर के बाद आपका कोई एक्जाम है, तो यदि आप तयारी कर भी चुके हैं, आप अच् देखते हैं, याने के पंचमभाब को देखते हैं, फीप थाउस में विर जमान है आपके शुक्रदेardeep अपनी हिराशी में, बुधध भी चतूर्थभाब में विर जमान है, अपनी हिराशी में, तो सेम फिलिंग होना तो लाजमी है, लब रिलेशिन के लिए समय काफी अ बहुत अच्छा होगा आप दोनों अपने पार्टनर को लेकर आपकी जितनी इच्छाएं हैं सारी पूरी होंगी किन्तु 13 अक्टुबर के बाद आपको अपने पार्टनर में थोड़ी बहुत बुराई दिखनी शुरू हो जाएगी वो होगा शुक्र के राशी परिवर्तन के वज़ा से क्योंकि शुक्र छटे भाव में चले जाएंगे मंगल की राशी में चले जाएंगे ब्रिश्चक राशी में जाएंगे और मंगल सेना पती हैं ग्रहों के उनमें क्रोध, एहंकार, इत्यादी ज़्यादा पाया जाता है बात करें Married Life के यदि आप मिथुन राशी के जातक हैं तो Married Life कैसा रहेगा अक्टूबर के महीने में चलिए जानते हैं बैरिल जोतिक शाष्ट्र में Married Life के लिए देखा जाता है थोड़ी थोड़ी से बात में चीड़चीड़े हो सकते हैं अश्टमक से रिलेटर स्वरमस्या उनको हो सकती है गया सित्यादी का प्रोब्लम उनको आ सकता है जिसके बज़ा से आपके प्लान यदि आप दोनों डेट पे जाने वाले थे डिनर के लिए निकलने वाले थे तो उनकी तवेत खराब होने के वज़ा से आपका प्लान रध हो सकता है बात करें करियर, बिजनेश और भागी की कैसा रहेगा अक्टूबर के महीने में भागी में शनी है और शनी है तो मनी है तो बहुत अच्छा भागी कहा जा सकता है भागी के मालिक फरासी में भी जमान है जो कि बहुत अच्छा माना जाता है एदि आप कोई नया काम सुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए विश्चम है काफी अच्छा है सनी बकरी हैं, इसलिए 14 नमबर के बाद ही कोई बड़ा काम आप सुरू कर सकते हैं 14 नमबर से पहले अदि आप कोई बड़ा काम सुरू करते हैं तो हो सकता है कि छोटा मोटा निक्सान आपको सहना पड़ जाए यदि कोई बहुत बड़ा काम है तो उसको 14 नमबर के बाद ही शुरू करिएगा हो सकता है कि आप थोड़ा बहुत कंफ्यूजन में रहें अपने भागी बिजनस को लेकर राहू का यहां होना दशंभाव में आपको कंफ्यूजन, भ्रह्म, शंका, ऐसी समस्या को दे सकता है हो सकता है कि आप बोलेंगे ज्यादा काम कम करेंगे बातों पे आप बातूनी हो सकते हैं लेकिन काम पर ध्यानापक बहुत कम रहेगा इस ठीतिया बनेंगी कि जब राहू परिवर्तन लाते हैं तो बहुत अच्छा लाते हैं तेंथ में हैं तो कुछ ना कुछ अच्छा तो आपको देंगे ही देंगे कुछ ने कुछ परिवर्तन तो देते हैं लेकिन मन में भी बहुत बदलाव दे सकते हैं हो सकता है कि आप जिस काम को कर रहे हैं उस काम को करने के इच्छा आपकी ना हो, उस काम को छोड़कर आप कुछ होड़ करना चाहें, आपको ऐसा लगेगा कि इस काम में हमको तो कुछ फैदा हो ही नहीं रहा है, इस कारण से आपके मन में कुछ भ्रहम की सिद्यां बनेगे, इंकम के लिए हाज से अच्छा समय है, यदि आप कहीं इंवेश्ट करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी समय अच्छा कहा जा सकता है, मिथुन राशी वालों को यह सलाह दी जाती है कि आप लोग गुरु के बीज मंत्र, ओम ग्राम ग्रिम रोशा गुरुवाय नमा का मंत्र जाप करें, इस से आपके लाइफ में चोटी मोटी जो समय आने वाली है, बस हम आप थोगे, तो दर्सको, यह थी हमारे दोरा दी गए जनकारी, मिथुन, राशी फल अक्टूबर दोहरा चोविश्ट, क्या फल लगा आपको जरूर बताएगा, यदि आप हमारे दोरा कुंडली का विशलेशन करवाना चाहते है अपने पार्टर के अफलियर जाना चाहते हैं, आपका लवलाइप खराब क्यू है, ब्रेक अप क्यो होता है, मैरेड लाइफ में समस्याएं क्यूं चल रही है जग़रे क्यों होते है, इन वारे विशो की जनकारिया दिया आप हमारे दोरा चाहते हैं, तो हमारे बिडियो म पिर आंगे कुछ नया कुछ लग लेकर जिसे आपके जीवन इंपर वरतन लाया जा सके राधे राधे